Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और आज हम करने जा रहे हैं you vs them reading. Next 48 hours में आपके कनेक्शन में क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, ये हम आज की रीडिंग में जानेंगे। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सबके लिए ये रीडिंग ओपन है और बिल्कुल टाइमलेस है। जब भी ये रीडिंग आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत में मैं हमेशा कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताएंगे, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, थैंक यू सो मच। आप सब ने मुझे जितना प्यार दिया है और जितनी सपोर्ट दी है, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और सबसे पहले हम आपकी करंट फीलिंग्स देखेंगे, फिर आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि नेक्स्ट 48 आवर्स में क्या हो सकता है। सो, शुरू करते हैं आपकी करंट फीलिंग्स से। अगर ये वाला पोर्शन आपसे रेजोनेट करेगा तो ये बिल्कुल आप ही की रीडिंग होगी। द लवर्स, मेरे व्यूअर्स की current feelings, five of pentacles, nine of cups, मेरे व्यूअर की, ये तो बहुत सारे आ गए। करंट फीलिंग्स स्पिरिट हमारे पास है temperance, two of pentacles, the devil, five of cups, queen of wands. Bottom of the deck पर हमारे पास है द मून। सो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि जैसे आपकी ब्रेकअप सिचुएशन है, आप लोग साथ नहीं हैं, मुझे सेपरेशन में लग रहे हैं, या फिर आप लोगों के दरमियान बातचीत कम चल रही है, बट यहाँ पर बहुत ज़्यादा आप कह लें कि एक मायूसी की एनर्जी है। Aries, Sagittarius, Capricorn, Gemini, Pisces, Cancer, ये स्टार साइंस यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। आपका या आपके पार्टनर का इनमें से कोई हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। So friends, I really feel कि आपको इस वक्त लॉस फील हो रहा है, आपको लग रहा है कि आप खो चुके हैं अपने पार्टनर को और आपको उनसे बहुत ज़्यादा गिला है। आपको लग रहा है कि आपने जो ख्वाब सजाए थे वो सब टूट चुके हैं, वो सारे ख़त्म हो चुके हैं। आप एक टॉक्सिक में भी इंसान के साथ थे, मे बी आप एक धोखेबाज इंसान के साथ थे, आप ऐसा फील कर रहे हैं, ऐसा सोच रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि मुझे अब ख़ुद को खड़ा करना है। फिर एक लम्हे आप ये सोचते हैं कि नहीं, जो फिर उसके साथ वक्त गुजरा, क्या वो झूठ था, क्या वो मुझने उसने मुझसे कभी प्यार नहीं किया, मतलब आप इस तरह के क्वेश्चंस कर रहे हैं। आपको लग रहा है कि ऑल अलोंग उनकी ज़िंदगी में कोई और भी था और दो लोगों को वो जगल कर रहे थे, आप भी थे उनकी ज़िंदगी में और आपके अलावा कोई और ऑप्शन भी थी जिसको वो एंटरटेन कर रहे थे। आपको ऐसा फील हुआ कि उन्होंने आपको as a option as an option अपनी ज़िंदगी में रखा और ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है। फाइव फाइव आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो, um, आप लोगों में कुछ डिफरेंसेस भी हो सकते हैं। कल्चर बैकग्राउंड कास्ट कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है। So friends I really feel कि इस वक्त आप एक अच्छे हेड स्पेस में नहीं हैं और ऑब्वियसली हार्ट स्पेस में भी आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड हैं तकलीफ़ में हैं बट आप अपने आप को खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास टेम्परेंस और फिर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स भी है। आप अपने आप से ये कह रहे हैं, अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये तुम्हें क्या हो गया, अपने आप को स्टैंड करो, अपने आप को मजबूत करो यू कैन डू दिस अपनी इमोशनल स्टेट को बैलेंस करो। यानी आप खुद अपने हीलर हैं, आप बहुत कोशिश कर रहे हैं अपने आप को हील करने की और इस सारी नेगेटिव एनर्जी में से निकलने की। अभी हम आपके पर्सन की भी फीलिंग्स देखेंगे कि आपके लिए क्या है। बट आपको एक लम्हे के लिए लगता है कि शायद उसने मुझसे बहुत प्यार किया था, फिर आप बहुत बेचैन हो जाते हैं उनके लिए। फिर एक लम्हे आपको लगता है कि नहीं, वो एक टॉक्सिक इंसान है, उसने मुझे आ, सिर्फ हर्ट किया है, उसने मुझे धोखा दिया है। फिर इस तरह से आप सोचने लग जाते हैं। तो ये आपकी बैक एंड फोर्थ फीलिंग्स हैं और एनर्जी है। आपका दिल भी करता है उनसे मिलने का, उनसे बात करने का। स्टिल ये इंसान आपकी विश फुलफिलमेंट है। स्टिल आपको लगता है कि यही इंसान का ख्वाब आपने देखा था। स्टिल आपको बहुत ज़्यादा प्यार है और आप सोचते हैं कि काश वो मुझे चूज़ करे, काश उसने मुझे चूज़ किया होता। अभी भी आपके दिल में ये वाला एक है, मतलब एक दुख है कि उसने मुझे चूज़ नहीं किया। अभी भी आप ये सोचते हैं कि काश वो मेरे लिए स्टैंड ले ले, काश वो मुझे चूज़ कर लेता या कर लेती, राइट? तो इस तरह से आपके दिल में ख्वाहिश अभी भी है, बट I feel कि बहुत ज़्यादा टूटा हुआ फील कर रहे हैं आप और आपको लगता है कि आपने जैसे खो दिया है उन्हें, खो चुके हैं आप उन्हें, आपको ये फील हो रहा है। एंड देन आप अपने आप को खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं फिर से। और आई डू फील कि मे बी आपने ये सोचा है कि ये इंसान मुझे नहीं मिला, इसने मुझे ज़िंदगी का बहुत बड़ा धोखा दिया है और अब मुझे किसी रिलेशन में नहीं जाना है, अब मुझे बस अपने आप को खड़ा करना है, अब मुझे अपने लिए जीना है या कुछ करना है काम के हवाले से। अगर आप फीमेल भी हैं, आई फील कि आपने ये डिसाइड किया है कि अब प्यार मोहब्बत के बारे में मैंने नहीं सोचना, अब मुझे काम करना है, मुझे अपने आप को स्टैंड करना है। ये आपकी थॉट्स हैं अब। और आप ये भी सोचते हैं कि अगर इसने मुझे चूज़ किया, इसने मेरे लिए स्टैंड लिया या मेरे लिए कुछ किया इसने सॉलिड, फिर मैं उसी के साथ जाऊंगी, फिर मैं उसके साथ रिकंसिडर करूंगी इस कनेक्शन को या करूँगा, अदरवाइज़ मैं अपनी ज़िंदगी में मूव ऑन करूँगी। इस तरह से आप सोच रहे हैं। सो ये मुझे आपकी फीलिंग्स नज़र आई हैं फ्रेंड्स। अगर आपसे रेजोनेट किया है तो बिल्कुल ये आप ही की रीडिंग है, कंटिन्यू वॉचिंग। सो अब हम ये देखेंगे कि आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं, ये इंसान कैसा फील करते हैं, how do they feel.
स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। Okay, we have the hermit, lost हैं ये इंसान, वर्गो एनर्जी है, थ्री ऑफ वॉन्ड्स। कुछ लोगों के लिए अगेन <clears throat> लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है, स्कॉर्पियो एनर्जी भी आ गई है with the tower, six of pentacles, page of swords. ये इंसान बहुत लॉस्ट हैं <clears throat> एंड आई फील कि ये इंसान आपको स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, आपकी मे बी पिक्चर्स को देख रहे हैं, उनके पास हैं। उनके लिए भी ये ब्रेकअप उतना ही पेनफुल है जितना आपके लिए था। सिक्स ऑफ सोर्ड्स, वो ये सोच रहे हैं कि ये सब कैसे इतना सडन हमारे दरमियान हो गया। सिक्स एंड सिक्स किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Four of swords, bottom of the deck पर two of pentacles. Okay, so ये इंसान भी अपनी फीलिंग्स में बैक एंड फोर्थ जा रहे हैं। सो यहाँ पर जो स्टार साइंस थे वो भी मैंने आपको बता दिए, बट आपने एनर्जी पे फोकस करना है। सो ये इंसान भी उतनी ही पेन से गुजर रहे हैं जितने आप पेन से गुजरे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि उनकी निस्बत आप फिर भी स्ट्रांग हैं। ये इंसान ये सोच रहे हैं कि वो मुझसे ज़्यादा स्ट्रांग है, वो मुझसे <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, वो ये सोच रहे हैं कि वो मुझसे इतना टाइम दूर कैसे रह सकता है या इतना टाइम वो मुझसे दूर कैसे रह सकती है। हम तो कभी एक दूसरे से इतनी दूर नहीं रहे, इतने इतने टाइम बिना बात किए कभी नहीं हम लोग रहे। तो ये चीज़ उनके लिए भी बहुत ज़्यादा पेनफुल है और वो स्पाई करते हैं, वो स्पाई नहीं कहूँगी, स्टॉक करते हैं। स्पाई भी हो सकता है कि करते हों, क्योंकि ये इंसान बहुत लॉस्ट हैं आपके बिना। आई रियली फील कि ये इंसान हर वक्त आपके बारे में सोच रहे हैं, हर वक्त। I really feel this energy. ये इंसान, इनके जहन में आप हर वक्त हैं और वो हर वक्त क्यों, क्या, कैसे, ये सब क्या हो गया, हर वक्त उनके जहन में ये सवालात चल रहे हैं। आई रियली फील कि दे फील टायर्ड, मतलब उनको ऐसा फील होता है कि मुझसे कुछ नहीं हो पा रहा, मैं I can't do anything except कि मैं वेट करूं। दे नीड टाइम। ये भी हो सकता है कि आप लोगों का ब्रेकअप इसलिए भी हुआ बिकॉज टाइम का ही इसमें सारा टेंशन था। उन्होंने बहुत टाइम आपका ऑलरेडी लिया, फिर अभी और भी बहुत ज़्यादा टाइम उनको चाहिए था और इसलिए आप उनकी ज़िंदगी से चले गए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टाइम आपका ले रहे थे एंड यू फेल्ट के मे बी ये मेरा टाइम अब ना ज़ाया करेगा, इसलिए मुझे अब नहीं रहना है। तो स्टिल ये इंसान ये सोच रहे हैं कि सिवा टाइम के और कोई हल नहीं है आप लोगों की सिचुएशन का। ये इंसान बहुत ज़्यादा मुझे आ, परेशान लग रहे हैं, मुझे इनमें से कुछ बीमार भी लग रहे हैं। आई रियली फील कोई बेड रिडन हो सकता है, मतलब बहुत बीमार है, उनसे उठा नहीं जा रहा है। बट डोंट वरी, अगर बीमार हैं भी तो ठीक हो जाएंगे।
बट uh, बीमार हो सकते हैं और uh, बहुत ज़्यादा थका हुआ फील कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि काश आप उनके पास होते, काश आपकी सपोर्ट, आपका प्यार उनके साथ होता। वो और ज़्यादा बीमार फील कर रहे हैं ख़ुद को बिकॉज़ आप भी उनके पास नहीं हैं, उनके साथ नहीं हैं। फिर वही सोचते हैं कि शायद मैं यही डिज़र्व करता हूँ। ये इंसान बहुत लॉस्ट हैं, आप कह लें कि बहुत ज़्यादा लोनली हैं और ढूंढ रहे हैं लाइट, बिल्कुल इस तरह से लाइट ढूंढ रहे हैं। और मुझे ये भी लग रहा है कि ये इंसान अपनी ज़िंदगी का कोई लेसन ले रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, बिकॉज़ ये उनकी सोल ग्रोथ का भी एक टाइम चल रहा है। आप यूँ भी कह सकते हैं कि उनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है, कुछ चीज़ें वो लर्न कर रहे हैं इस सारी सिचुएशन से। बट आई फील कि ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। ये इंसान कोशिश करते हैं आपसे मूव ऑन करने की, बट नहीं हो पाता है। वो बहुत हैरान है जब वो पीछे मुड़ कर देखते हैं कि आप लोगों को अलहदा हुए कितना टाइम हो गया, तो वो हैरान हो जाते हैं कि ऐसा कैसे हो गया हम दोनों के दरमियान। और ना आ, ये भी हो सकता है कि आप लोगों का कुछ कुछ लोगों के लिए रिसेंटली हो सकता है आप लोगों की फ़ाइट हुई है <clears throat> और ये इंसान अभी तक आपको नहीं मना रहे हैं क्योंकि ये इंसान बीमार तो है ही, ये मुझे नज़र आ रहा है। और अगर ब्रेकअप हुआ है तो ये बहुत पेनफुल ब्रेकअप हुआ है आपका। अगर कुछ दिन हुए हैं या बहुत दिन हो गए हैं, स्टिल ये मैसेज आप कलेक्टिव के लिए आ रहा है कि ब्रेकअप बहुत ज़्यादा पेनफुल था, इंसान आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं, उनके लिए बहुत मुश्किल हो रहा है आपसे मूव ऑन करना, आपको भुलाना। एंड आई ऑल्सो फील कि उन्होंने आपको किसी फेक अकाउंट से मैसेज किया है, हे हाउ आर यू, या आपको किसी फेक नंबर से टेक्स्ट मैसेज करेंगे या व्हाट्सएप करेंगे किसी और नंबर से। मुझे कुछ ऐसा फील हो रहा है क्योंकि वो डायरेक्टली शायद नहीं बात करना चाहते हैं या आप उनको ब्लॉक किया हुआ है आपने, कुछ ऐसा हो सकता है। बट आई फील ब्लॉक नहीं भी अगर किया, वो किसी फेक अकाउंट से कहीं और से आपसे राब्ता करेंगे या कर चुके हैं। मुझे वाइब आ रही है कि नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में हो सकता है ये इंसान किसी फेक अकाउंट से आपसे कांटेक्ट करेंगे। सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने अगर मुझे मेरे सेकंड चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप जल्दी से कर लीजिए। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर स्टार साइंस के हिसाब से और एलिमेंट्स के हिसाब से मैं रीडिंग्स कर रही हूँ और वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पिक ए कार्ड रीडिंग्स आती हैं। अगर आपको पिक ए कार्ड रीडिंग्स पसंद है, आपने ज़रूर मुझे उस चैनल पर सब्सक्राइब करना है। सो डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा लिंक। सो देखते हैं कि नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में क्या होने वाला है। हमारे पास आ गया है calling in your soulmate. Your prayers, affirmations and visualizations help bring you together. So आप में से जो लोग कर रहे हैं अफर्म या विजुअलाइज या प्रे, आप समझ लीजिए कि ये आंसर्ड प्रेयर है, आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं उनको। You deserve love. So obviously ये इंसान ये तो सोचते ही हैं कि आप बहुत ज़्यादा प्यार डिज़र्व करते हैं। मे बी आप, आप भी ये सोचते हैं कि वो इंसान बहुत ब्रोकन है, वो भी प्यार डिज़र्व करता है, बट अनफॉर्चुनेटली चीज़ें ठीक नहीं चली आप लोगों के दरमियान। Past life relationship, so I do feel के बहुत ज़्यादा हिस्ट्री है इनके साथ आपकी, जो इसलिए भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो रहा है आप दोनों के लिए मूव ऑन करना। Stay optimistic about your love life and trust. So I feel कि ये इंसान इस वक्त तो बहुत ही ज़्यादा आप कह लें कि तकलीफ़ में है, बिकॉज दे फील कि वो हर तरह से अपॉर्चुनिटी खो चुके हैं आपके साथ जुड़ने की, आप, आपका ट्रस्ट हासिल करने की। सब कुछ ब्रेक हो गया, मतलब कुछ नहीं बाकी रह गया, बिल्कुल टूट चुका है हर चीज़, ट्रस्ट हो, ख्वाब हो, हर चीज़ टूट चुका है, सब कुछ। कोशिश कर रहे हैं ऑप्टिमिस्टिक होने की, कोशिश कर रहे हैं ट्रस्ट करने की, पॉजिटिव होने की, और शायद आप भी, क्योंकि आपकी एनर्जी में भी हमने देखा कि आप भी कोशिश कर रहे हैं पॉजिटिव रहने की, आप भी कोशिश कर रहे हैं कि उम्मीद पर होल्ड ऑन करें। बट आई फील कि अब बात शायद बहुत आगे जा चुकी है होप से। अब आप चाहते हैं कि कोई सॉलिड प्लान हो आपके पर्सन के पास, अब उनकी इमेच्योरिटी नहीं चलेगी। आप देखें कि यहाँ पर पूरी रीडिंग में हमारे पास ना ही कोई किंग आया है और ना ही कोई नाइट आया है, जिसका मतलब ये है कि आपके पर्सन, आ, बहुत आप कह लें कि पावरलेस फील कर रहे हैं। उनको फील हो रहा है कि I can't do anything except कि मैं वेट करूँ, सिवा वेट के मैं और कुछ नहीं कर सकता, मेरे हाथ में और कुछ नहीं है, मुझे बेबसी महसूस हो रही है। जैसे वो ये आपसे कहना चाहते हैं कि मतलब ना उनके पास कोई प्लान है, ना उनके पास फाइनेंशियल फ्रीडम है, मे बी बहुत ज़्यादा डिपेंडिंग किस्म की लाइफ है उनकी। अम, और ये भी हो सकता है कि फैमिली बिजनेस करते हों, राइट, तो इसलिए भी वो कुछ खुद का उनका नहीं है, इसलिए वो कोई स्टैंड शायद आपके लिए नहीं ले पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी मैसेज आ रहा है। अम, इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन अभी बहुत यंग हैं, ट्वेंटीज़ में है, 22, 23, 25 ये एज हो सकती है उनकी। बट एज जो भी हो, इवन 30, 31 भी हो, आई जस्ट फील के बहुत ज़्यादा वो अपने फ़ैसलों में आज़ाद नहीं है, उनकी फैमिली का बहुत गहरा इन्फ्लुएंस उनके ऊपर हो सकता है। इसके अलावा कुछ भी रीज़न हो सकता है, आपको ऑलरेडी पता है ये चीज़, बट उनको ऐसा फील होता है कि उनके पास बिल्कुल पावर नहीं है। सो अपने ख़यालों में तो उन्होंने आपको रखा हुआ है, अपनी थॉट्स में उन्होंने आपको रखा हुआ है। नेक्स्ट 48 आवर्स में भी ये नज़र आ रहा है। ये देखिए, crown chakra and emotional loss, बहुत ज़्यादा वो भी आपका लॉस फील कर रहे हैं। दे रियली फील कि वो आपको खो चुके हैं, बहुत हर्ट हैं।
बहुत ज़्यादा आपको याद कर रहे हैं। We have partnerships and alliances number three. हो सकता है कि आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि मुझे अपने किसी दोस्त के साथ मिलकर कोई बिज़नेस करना चाहिए शुरू। And then we have intuition number two. So I really feel कि आप लोग एनर्जेटिकली बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में। बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके पर्सन आपसे बात कर रहे हैं, और शायद उनको भी ऐसा फील होगा कि आपने जैसे उनको बुलाया है। बहुत ज़्यादा आप उनकी एनर्जी को फील करेंगे, वो आपकी एनर्जी को फील करेंगे। पास्ट बहुत ज़्यादा आप लोगों को याद आएगा, ना चाहते हुए भी वो आपके जहन में होंगे। <clears throat> सो इसका रीज़न ये है कि आप भी उनके जहन में हैं। ट्वेंटी फोर सेवन ये इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं। We have material and spiritual prosperity number six. तो सिक्स बहुत आया, ओके मूविंग ऑन, ये भी सिक्स है। सो यस, जैसा हमें नज़र आया ये इंसान सोच रहे हैं किसी के साथ कोलैबोरेट करें, अपने फ्रेंड के साथ कोई ना कोई बिज़नेस शुरू करें, मे बी यूट्यूब चैनल शुरू करें, कुछ भी इस तरह का हो सकता है। बट वो फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हैं, किसी भी तरह कुछ अपना खुद का शुरू करना चाहते हैं कि वो अपने फ़ैसलों में आज़ाद हो जाएं। कुछ लोगों के लिए बड़ा डायरेक्ट ये मैसेज आ रहा है। एंड then love begins, ये है एस ऑफ कप्स, जिसका मतलब ये है कि ये इंसान आपके साथ एक नई शुरुआत चाहते हैं। और ये पता है तब होगा जब ये इंसान अपना ख़ुद का कोई छोटा सा बिज़नेस शुरू कर लेंगे या ख़ुद का कोई काम शुरू कर लेंगे, थोड़ी सी होप उन्हें मिलेगी और फिर वो आपको बताएंगे कि मैंने ये शुरू कर लिया है, प्लीज़ एक चांस मुझे देख कर देख लो, थोड़ा टाइम मुझे प्लीज़ और दे दो। I really feel के अभी भी इंसान आपसे टाइम ही मांगने को बोलेंगे। सो नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में आप दोनों एक दूसरे को मुझे याद करते हुए नज़र आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा मुझे पास्ट को सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। आप दोनों एक दूसरे से एनर्जेटिकली बहुत ज़्यादा कनेक्टेड नज़र आ रहे हैं। और जैसा मैंने आपको पहले मैसेज दिया था, होल्ड योर विजन, ये इंसान आपके ऊपर गिव अप नहीं करेंगे। कोशिश करते हैं आपको भुलाने की, बट नहीं करेंगे गिव अप, बिकॉज नहीं हो पा रहा है। आप लोगों की बहुत ज़्यादा मेमोरीज़ हैं, वो मेमोरीज़ आप लोगों को बहुत हॉन्ट कर रही हैं, नहीं आपको मूव ऑन करने दे रही हैं। Don't let pride get in your way. ये भी हो सकता है कि इस वक्त आपके पर्सन को ना थोड़ा सा प्राइड है, बीच में ईगो आई हुई है। फुल मून इन लियो, हो सकता है आप लिटरली किसी लियो से डील कर रहे हैं। सो ईगो और प्राइड उनकी इसलिए दरमियान में आई हुई है क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि आप उनको मे बी हर जगह से ब्लॉक कर देते हैं, या आप हर बार उनको कहते हैं कि मुझे अब तुम्हारे साथ नहीं रहना, मुझे अपनाओ या मेरे लिए ये करो, फिर मैंने तुम्हारे साथ रहना है, मैं बस थक चुकी हूँ या मैं एग्जॉस्ट हो चुका हूँ, अब मैंने तुम्हारे साथ नहीं रहना। तो वही सोच रहे हैं कि हर जगह से इसने मुझे ब्लॉक करना होता है, इसने मेरे साथ हमेशा यही इसने मुझे कहना है, इसने मुझे टाइम नहीं देना, इसलिए मैं भी इससे डायरेक्टली अभी बात नहीं करूँगा। ठीक है, अगर वो रह सकती है मेरे बिना तो रहे, फिर इस तरह से वो सोचते हुए नज़र आ रहे हैं नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में। बट ये इंसान फिर भी आपसे बहुत प्यार करते हैं आई फील, और मैंने जैसा आपको पहले मैसेज दिया था कि ये इंसान आपको किसी फ़ेक अकाउंट से या किसी और नंबर से आपको टेक्स्ट करेंगे या कॉल। ये भी हो सकता है कि उनका कोई दोस्त या उनकी कोई दोस्त आपको टेक्स्ट करेगी या कॉल करेगी, hey how are you, just to know कि आप ठीक हैं या नहीं, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। आपको मे बी कुरेदने की कोशिश करें कि आप क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, राइट। इस तरह से उनके कोई किसी फ्रेंड का आ सकता है नेक्स्ट 48 आवर्स में, और समझ लीजिएगा कि उन्होंने ही अपने फ्रेंड से करवाया है, या फिर किसी फेक अकाउंट से या किसी और नंबर से ये इंसान आपसे कांटेक्ट ज़रूर करेंगे। So with this hold your vision, I really feel कि ये इंसान आप पर तो गिव अप नहीं कर रहे हैं, आप फिक्स हो चुके हैं उनके दिमाग में, वो आप पर फिक्स हो चुके हैं। एंड ऑब्वियसली क्योंकि ये रिश्ता बहुत पुराना है, I don't feel कि ये कोई नया रिश्ता है, ये बहुत आपका मजबूत और पुराना कनेक्शन। मेरे जहन में वो गाना आ रहा है, तेरा मेरा रिश्ता पुराना, बड़ा पुराना गाना है ये, आई थिंक इमरान हाशमी की मूवी का था। सो यस, um, ये कोई 4-5 साल का रिश्ता तो है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, कम से कम भी दो तीन, दो साल का तो होगा। सो आई फील के चाहे 2 साल का है, मेमोरीज़ इतनी ज़्यादा हैं, आप लोगों ने इतना ज़्यादा टाइम साथ में स्पेंड किया है कि आप लोग एक दूसरे को नहीं भूल पा रहे हैं। एंड आई फील कि मतलब बहुत एक दूसरे से आप दोनों को प्यार है, एक दूसरे को स्टिल बहुत ज़्यादा आप लोग समझते हैं। बट uh, क्या है कि अब दिल में डाउट्स ये आ रहे हैं कि जब फ्यूचर ही नहीं तो फिर क्यों इस रोड पर चलें, जब हम दोनों का फ्यूचर ही नहीं है तो फिर क्यों अपने आप को तकलीफ़ दें, राइट। आप ये सोच रहे हैं कि जब हमारा फ्यूचर ही नहीं तो फिर हम क्यों और ज़्यादा साथ रहें और मेमोरीज़ बनाएं, आखिर में और तकलीफ़ हो, इस तरह से आप सोच रहे हैं। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट 48 आवर्स में ये इंसान आपको ना किसी फेक अकाउंट से या नंबर से टेक्स्ट मैसेज ज़रूर करेंगे, हे हाउ आर यू का, या उनके फ-, किसी फ्रेंड की तरफ से आ सकता है। सो अब हम आपके येस एंड नो पर आने लगे हैं, साथ लेटर्स और नंबर्स। आपका नेम इनिशियल आ सकता है, आपके पर्सन का आ सकता है, किसी का पूरा नाम आ सकता है। लेट्स सी क्या आता है। Let's start with your yes and no. ये सही नहीं हुआ, स्टक हो गया एकदम। So let's do it again. 11 S 1 1 1 F M C U D X 2 2 2 S P N Y Z Q P. So try again आ गया है, let's try again. Four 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 R one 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 I F R nine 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 eleven eleven Z F. आपका आंसर आया है yes. S A Z B I T H Y Y N T. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं। आपका आंसर येस आया है। ये आप लोगों की रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। सो मेरी आप सब लोगों के लिए बहुत सारी दुआ है कि आप अपनी लाइफ में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी लाइफ में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.